छत्तीसगढ़ विधानसभा बजट सत्र की शुरुआत 5 फरवरी से हो चुकी है। वहीं राज्यपाल के अभिभाषण के साथ ही बजट सत्र की शुरुआत हुई। अब आगामी 9 फरवरी को प्रदेश के वित्त मंत्री ओपी चौधरी सदन में विष्णुदेव साय सरकार का पहला बजट पेश करेंगे, जहां 12 और 13 फरवरी को बजट पर सदस्य चर्चा होगी, जिसके बाद 14 से 26 फरवरी तक विभागवार अनुदान मांगों पर चर्चा होगी। ये बजट सत्र 5 फरवरी से 5 मार्च तक चलेगा। वहीं इस बजट सत्र में छत्तीसगढ़ के वित्त मंत्री ओपी चौधरी बजट पेश करेंगे। छत्तीसगढ़ के राजनीतिक इतिहास में 20 साल के अंदर ऐसा पहला मौका होगा जब कोई सीएम बजट पेश नहीं करेगा। वहीं इससे पहले 20 साल तक रमन सरकार और भूपेश सरकार में प्रदेश के मुख्यमंत्री ही बजट पेश करते आए हैं, क्योंकि वित्त मंत्रालय उनके पास होता है। इस बार साय सरकार में वित्त मंत्रालय की जिम्मेदारी ओपी चौधरी को मिली है, लिहाजा वह बजट पेश करेंगे। अब तक बजट सत्र के लिए विधायकों द्वारा कुल 2171 सवाल लगाए जा चुके हैं, जिसमें से 1033 तारांकित और 1034 अतारांकित सवाल हैं। वहीं बजट सत्र के दौरान विपक्षी सदस्य जहां सरकार को मोदी की गारंटी और अन्य वादों पर घेरने की कोशिश करेंगे, तो वहीं सत्ता पक्ष के सदस्य भूपेश सरकार में हुए घोटालों और भ्रष्टाचार के आरोपों को लेकर कांग्रेस को घेरने की कोशिश करेंगे।